विल्कम बएक टु माइन्य व्लॉग। और कैसे हैं अशरी लूग। अभी सुबा के नौ बजने में चार मिनट कम है। अभी अभी नहा के आरे हैं। और हमने नास्ता असता बना दिया है। विल्कम असाथ कि अभी अभी जाड़ को पूचा लुऑ है। आज बरिस्ता बोहरा है, सब्सकी अभी में चूरहा है। यह कहा पूचा करने हैं। और पी लकता नहीं पहने हैं। और अम नहीं पहने हैं। इसले हमने बहुत गर्मी होती हैं तो हमने इसके गले का भी निकाल दिया है, सुना सुना लगा रहा है, लेकिन क्या करें बहुत दाने निकल आ रहे हैं यहां यहां सब्सक्राइब और लाइक नहीं है, पानी भी नहीं आया है, तो जो टंकी का पानी है उसी जिरम चल रहे हैं, आज भगवान के इस नान मोगेर सब्सक्राइब लेना है, जल रहे हैं पूजा करने के लिए, आप लोग में बने रहे हैं, अभी चाहेंगे जल डाल के आएं, उसके पहले जल डालने उसके बाद के पूजा करेंगे आ रहे है ताजा पानी है, मैंने कहा था ना, अगर भगवान क्यों मर्जी होगी तो ताजा पानी से नहाएंगे, और नहीं मर्जी होगी, तो टंकी वाले पानी से नहाएंगे, तो उनकी मर्जी थी, तो ताजा पानी आगया है, और हम इसमें देखिए जल लोड़क लिए आये हैं, अब अब चल रहे हैं अब चल रहे हैं अब चल रहे हैं करने के बाद है करने के बाद हमने कुछ कपड़े थे उसको डाला सूखने के लिए उसके बाद मैंने नास्ता वागर रखिया और फिर मैं आगई हूं किचन में और देखिए जो नास्ते वाले बर्तन थे मैंने उन्हें साफ करके रख दिया है और सब्जी रोटी तो मैंने सुवा ही बना लिया था आप चल रहा हैं लंच बनाने के लिए और आज में बनाने वाली हूं लौकी वाली मिक्स दाल और मिक्स दाल में क्या क्या रहेगा उड़त की दाल, चने की दाल और अरहर की दाल और इसमें हम मिक्स करेंगे लौकी, प्याज, मिर्चा, लहसुन, टमाटर यही सब मिक्स करके बनाऊंगी दाल और चाबल तो चलिए यहां से शुरू होता है हमारा काम सबसे पहले हम तीनों दालों को निकाल कर एक साथ मिक्स कर लेंगे और फिर उसे हम अच्छे से धूलेंगे तो दाल को मैंने धूल के कुकर में डाल दिया है और इसमें हम डालेंगे नमक धनिया पाउडर हल्दी पाउडर थोड़ी सी हींग और आप चाहें तो खड़ी सौंफ भी डाल सकते हैं और मुझे खड़ी सौंफ का टेस्ट जो है अच्छा नहीं लगता है इसलिए मैं खड़ लैसन मिर्चा सब तयार कर लोगी फिर इसको दावन मिक्स करके और कोकर का ढखन बंद करके गैस ख्लेम को मीडियम करके फिर दूसरा काम करेंगे दाल पकती रहे हैं यह दिखे यहां पर हमें लोकी लैसन और प्याज को इस तरह से कट कर लिया है और दो मिर्च है हरी दाल में भूल गई थी काटना इसलिए रख दी अभी काट के डाल दोंगी और अभी लाइट भी नहीं है लेकिन लाइट की कमी महसूस नहीं होती है क्योंकि घर मारा काफी खुला-खुला सा है तो इसलिए लाइट दिन में तो लाइट जलाने की जरूरत ही नहीं पड़ती हमारा काम चल जाता है और दाल हमें रख दिया है और चाओर साफ कर लेंगे और तीचन में हमारे पिलड जाए helps देख सकते हैं तो चलिए हमारा जाए पकाट्ति रहेगे देरे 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 पकती रहेगे चावल साफ करने के लिए और चावल साफ करने के लिए और अभी लाइट आ चुकी है तो आप लोग देख सकते हैं कि किचन में कलर्फुल लाइट लगी हुई है दोर्मार बट रहे रहे हैं और दार पक चुकी है और इस सीटी नहीं निकली ही शीटी निकल जाये रहे है गैसको भनेट कर दिया है ऐसे जाबारा बच रहा है आज का लेट में आए हैं दोर्मार बट बाले तो फिर दूर निकल आई किसी का फोन आया है कि अ कि अ हमारा बन चुका है और अभी बज रहे हैं एक अब हनी आ जाएंगे तभी लोग खाना खाएंगे तब तक चल रहे हैं कुछ मोबाल पर देखेंगे सेरियल वगयरा इचल यह आप लोग में बने रहे हैं फिर मिलेंगे आप लोगों से थोड़ी देव में अभी पहुने दो वजे का टाइम हो रहा है यहां पर मैं भगवान को दाल चावल का भोग लगा रही हूं क्योंकि दोपर में दाल चावल ही बनाये थे तो दाल चावल का भोग लगाऊंगी क्योंकि सब्जी रोटी तुम्हें बगर नहाय बनाई थी इसलिए सब्जी लाइक शेर और कमेंट कीजेगा फिर मिलेंगे नेक्ट ब्लाग में